सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं इस वीडियो में। इस वीडियो में आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के Chemistry का Model Paper, प्यारे साथियों Model Paper 2025 के लिए हम लोग प्यारे साथियों 70 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो आपके परीक्षा में 15 क्वेश्चन सिर्फ इस वीडियो से मिलने वाले हैं। तो आप सभी स्टूडेंट वीडियो को अंत तक देखिएगा और इस सत्तरों प्रश्न को आपको अच्छे तरीके से याद कर लेना है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। क्या है पहला क्वेश्चन आपके समक्ष? वे रवादार ठोस का उदाहरण इनमें से कौन है? हीरा, ग्रेफाइट, नमक, रबर। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रबर। अगला क्वेश्चन है, मूल क्रिस्टल तंत्रों की कुल संख्या कितने, यानी कितनी संख्या होती है? तो मूल क्रिस्टल तंत्र की संख्या 7 होती है। अगला प्रश्न है आपका एन ए टू ओ यानी कि सोडियम डाइऑक्साइड में सोडियम की उपसंयोजन संख्या यहाँ पर क्या होगी? तो ये हो जाएगा 4। निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड धातु की तरह ही विद्युतीय गुण को दर्शाता है? उसका नाम है, अ, C R O two, option number D. Tyndall प्रभाव, अ, पाया जाता है, ये तो सॉल में पाया जाता है। प्यारे दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगे तो चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अर्धपारगम झिल्ली से परासरण क्रिया में निकल पाते हैं तो विलायक के अणु। शुद्ध जल का पीएच मान जो होता है वो 7 होता है और 7 से जो कम रहता है वो अम्लीय कहलाता है और 7 से ज़्यादा रहता है तो वो क्षारीय कहलाता है। पीएच स्केल की खोज किसने किया था? सोरेनसन ने किया था। पीएच का मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन अनुसंख्य गुणधर्म नहीं है? तो प्यारे साथियों प्रकाशीय क्रियाशीलता यानी सक्रियता नहीं है। परमाणु द्रव्यमान जो बराबर होता है परमाणु के न्यूट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या का योगफल, इसमें थोड़ा संख्या लगा लीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परासरणी दाब बढ़ता है जब उसका तापक्रम बढ़ता है। जलीय घोल में हाइड्रोजन इनमें से किसे अवकृत नहीं करता है? अविकृत नहीं करता है प्यारे साथियों जलीय घोल में नहीं तो आयरन को, ठीक है ना। जैसे कि आप प्यारे साथियों F E plus C U S O four जब, अ, ये sorry F E F E H two S O four यानी सल्फ्यूरिक अम्ल जब ये रिएक्शन करता है ना तो प्यारे साथी F E S O F E S O four हो जाता है और एच टू बाहर निकल जाता है। तो इसमें एच किसे अवकृत नहीं करता है तो आयरन को ये नहीं अवकृत करता है। तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए प्यारे साथियों, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए क्या है आपका, ये जो अभिक्रिया दिया गया है और आपको दो पी एच, अ, जो दिया गया है दो इलेक्ट्रोड विभव है, तो इसका जो मान आपसे पूछा जा रहा है पी एच दो इलेक्ट्रोड विभव का मान इसमें कितना होना चाहिए। तो प्यारे साथियों याद रखिएगा, इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट याद ही रखिएगा, एक दशमलव तीन छः वोल्ट हो जाएगा। फैराडे का विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम संबंधित किससे है? विद्युत अपघट्य के समतुल्य भार से। सेल जिसमें रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदल देती है, यानी रासायनिक जो एनर्जी होती है, केमिकल एनर्जी रहता है, वो कर देता है विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है, उसे हम लोग कहते हैं गैल्वेनिक सेल। अभिकारक अणुओं को उत्पाद में परिवर्तित करने, अ, परिवर्तित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा सक्रियण ऊर्जा कहलाती है। अगला देखिए, ये जो अभिक्रिया है ये किस कोटि की अभिक्रिया कहलाएगी? तो सॉरी, इसकी कोटि है, ये किस कोटि की अभिक्रिया हो जाएगी प्यारे साथियों? ये आपका ये हो जाएगा प्रथम, यानी एक इसकी कोटि क्या हो जाएगी, एक को हो जाएगी। ये जब अभिक्रिया क्या है, देखो H2 और Cl2 अभिक्रिया क्या है, तो क्या आप जानते हैं हाइड्रोजन और क्लोरीन अभिक्रिया करता है तो HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का निर्माण करता है। और देखिए सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया, तो जब इस प्रकार की जब अभिक्रिया होगी तो वो शून्य कोटि की अभिक्रिया होगी। किसी वस्तु के प्रतिक्रिया करने का दर निर्भर करता है तो वो जो निर्भर करता है उसके सक्रिय भार पर, ठीक है। चलिए प्यारे अगला क्वेश्चन देखिए, रासायनिक अधिशोषण में कितने परतें होती है? एक होती है। निम्न में से टिंडल प्रभाव नहीं पाया जाता है तो चीनी के घोल में नहीं होता है। दूध एक उदाहरण है, ये पायस का उदाहरण होता है। सामान्य ताप एवं दाब पर, सामान्य टेम्परेचर हो और प्रेशर हो, ठीक है ना, और इसके किसी गैस के एक मोल का आयतन, एक मोल का आयतन जो होता है बाईस दशमलव चार लीटर होता है। प्यारे साथियों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप, आप सभी स्टूडेंट, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। निम्नलिखित में से कौन कोलाइड घोल नहीं है? तो प्यारे सही जवाब हो जाएगा जल। जल आपका कोलाइड घोल नहीं है। निम्नलिखित में से ठोस ठोस समुदाय कौन है? तो ये संश्लेषित जेम। यहाँ पर थोड़ा क्वेश्चन आपको अच्छा से नहीं दिखाई दे रहा होगा, लेकिन दिखाई देता होगा, लेकिन यहाँ पर ब्लर थोड़ा ज़्यादा है। वत्या भट्टी में निम्नलिखित में से किस ऑक्साइड का अपचयन होता है? आयरन के ऑक्साइड का अपचयन होता है। कॉपर का मुख्य अयस्क जो होता है वो कॉपर ग्लास होता है। देखिए कॉपर पायराइट भी इसका ही गल अयस्क है कॉपर का, ठीक है। देखो मुख्य अयस्क की बात कर दिया है ना, तो आप कॉपर ग्लास ही मारो, क्या मारो? कॉपर ग्लास आपका राइट आंसर हो जाएगा। जब किस, किस धातु के ऑक्साइड को कार्बन के साथ गर्म किया जाता है तो धातु का निर्माण होता है। यहाँ पर कार्बन जो होता है ना, देखो कार्बन ऑक्सी, ऑक्सीकारक कहलाएगा। क्या कहलाता है? ऑक्सीकारक, यानी आप समझ रहे हो ना, ऑक्सीकारक हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन धातु, देखो धातु की बात करें ना, धातु भूपर्पटी यानी धरती के नीचे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ऐसे तो पाया जाता है सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन, क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन, उसके बाद सिलिकॉन, उसके बाद एल्युमिनियम, उसके बाद लोहा। देखो इतना ही याद रखो बस हो गया, ठीक है ना। ओ सियाल फेंकाना, उसके बाद फेंकाना सी ए, उसके बाद कैल्शियम। देखो गाइज आपको समझा देते हैं अच्छे से तरीके से। ऑक्सीजन जो है ये अधातु है। अगर पूछेगा भूपर्पटी अधातु, इसमें धातु की बात कर रहा है तो ऑक्सीजन तो आपका अधातु है, तो ये सही जवाब नहीं होगा। और सिलिकॉन, तो सिलिकॉन की बात करें तो सिलिकॉन आपका उपधातु होता है। सिलिकॉन क्या है आपका? उपधातु। उपधातु की संख्या कितना है? सात गो। धातु की संख्या कितना है? इक्यानवे गो। और धातु की संख्या जो बच गया ठीक है, टोटल 118 एलिमेंट है। अब देखो, अब देखो एल, उसके बाद एल्युमिनियम, एल्युमिनियम तो धातु है, तो आपसे सबसे पहले क्या होगा, एल्युमिनियम आपका, अगर एल्युमिनियम ऑप्शन में नहीं रहता तो आप आयरन मारिए, आयरन नहीं रहेगा तो कैल्शियम मारिए, ठीक है। इस तरह से समझ में आ गया होगा, तो एल्युमिनियम आपका सही जवाब हो जाएगा। देखो अगर एल्युमिनियम ऑप्शन में नहीं रहता तो लोहा मारिएगा, ठीक है, एल्युमिनियम है तो एल्युमिनियम हो जाएगा। डोलामाइट खनिज में मैग्नीशियम पाया जाता है, ठीक है ना, आ, समझ रहे हो ना। गलेना किसका अयस्क होता है, आप समझते हैं, पीबी, पीबी सीसा का अयस्क क्या है आपका, गलेना, गलेना कि गलेना किसका अयस्क है, तो सीसा का है, याद रखना है। निम्नलिखित में सबसे बड़ा बॉन्ड कौन किसमें पाया जाता है, सबसे बड़ा बॉन्ड कौन अमोनिया में पाया जाता है, एन एच थ्री में, ठीक है। अब देखो H two O S O four का इसका नाम क्या है, सल्फ्यूरिक अम्ल, हमेशा याद रखना। ओ sorry, H two S O four क्या है, तो H two S O four आपका क्या है, आ, ये दो द्विभाषमिक अम्ल है। द्विभाषमिक क्या है, अम्ल है, अम्ल तो हो गए, ठीक है ना। देखो अम्ल की पहचान कैसे करते हैं, जिसमें हाइड्रोजन हो, H प्लस आयन जो देता हो वो क्या होगा, अम्ल होगा, ठीक है। बिस्मथ की सबसे, लेकिन इसमें करा ये कैसा अम्ल है, द्विभाषमिक अम्ल है। बिस्मथ की सबसे अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस तीन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे शक्तिशाली ऑक्सीकारक है, पदार्थ है, सब, सबसे साला, सबसे शक्तिशाली ऑक्सीकारक पदार्थ की बात करें तो आप हमेशा याद रखना फ्लोरीन, फ्लो, फ्लोरीन हो जाएगा, ठीक है ना। सल्फाइड अयस्क का समाहरण फेन उत्प्लवन विधि से किया जाता है। सल्फाइड अयस्क जो होता है उसका जो शुद्धिकरण जो होता है फेन उत्प्लवन विधि से किया जाता है। हीलियम का मुख्य अयस्क, हीलियम का मुख्य अयस्क क्या होता है, सूरज। क्या होता है, सूरज का प्रकाश, सूर्य की, सूर्य, सूर्य हो जाएगा। निम्नलिखित में सबसे प्रबल अम्ल, देखो प्रबल अम्ल, अम्ल जो होते हैं, आ, प्रबल अम्ल होते हैं, दुर्बल अम्ल होते हैं, तनु अम्ल होते हैं, सांद्र अम्ल होते हैं, ये सब आप नाम सुने होंगे। तो देखो प्रबल अम्ल क्या होता है, देखो आप समझा देते हैं, आप कभी मत भूलिएगा। प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल क्यों है इन, इनमें से थोड़ा सा आपको ये क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आए। देखो अम्ल जैसे प्रबल अम्ल जिसमें हाइड्रोजन आ, कम हो, हाइड्रोजन कम हो, तो देखो इसमें तो हाइड्रोजन वाला बात नहीं है, ठीक है। तो देखो इसमें आप ना ये, ये ऑप्शन नंबर आप बी हमेशा याद रखना, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बी आई थ्री, ये प्रबल अम्ल है इनमें से, ठीक है ना। ये चलिए, और हम आगे क्वेश्चन अगर आएगा ना प्रबल अम्ल, दुर्लभ अम्ल, प्रबल क्षार, दुर्बल क्षार, तो उसमें हम आपको अच्छे से समझा देंगे, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से किसका बंधन कौन सबसे अधिक है, अमोनिया एन एच थ्री का किसका होता है, अमोनिया बंधन कौन सबसे अधिक, अमोनिया नहीं होगा, ये आपका बी एफ थ्री का हो जाएगा, बी एफ थ्री का, ऑप्शन नंबर सी। अनुचुंबकत्व, देखो अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ का नाम ऑक्सीजन है। निम्नलिखित में से कौन धातु अम्ल से अभिक्रिया हाइड्रोजन गैस देता है, तो बताओ कौन है जो कि अम्ल से अभिक्रिया करता है और हाइड्रोजन को मुक्त कर देता है, तो खरे खरी है चालीस का हो जाएगा क्या, कौन धातु है जो अम्ल से अभिक्रिया करता है और आ, आ, हाइड्रोजन गैस को मुक्त कर देता है? बताओ तो। जैसे आप आ, जैसे कि आप समझो C U S O four, इसे एफ ही ना होना चाहिए, एफ ही कह रहा है कि कौन सा धातु है जो अम्ल से अभिक्रिया करता है और हाइड्रोजन गैस को मुक्त कर देता है। जैसे एफ ई प्लस क्या हुआ, H two F E C U F E H H two S O four, S O four, तो यह H two F E S O four हो जाता है, हाइड्रोजन निकल जाता है। या फिर आप यहाँ ऐसे करो, अगर कैल्शियम को किससे से करोगे, H two S O four के साथ, ऐसे होगा calcium, calci C U S O four, हाँ हो जाएगा C U S O four plus hydrogen निकल जाएगा। तो कॉपर आप मारिए, ठीक है ना, कॉपर आपका सही जवाब हो जाएगा, सी you copper आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। जब आप देखो, जब एफ ई ओ एच का होल थ्राइस सॉल में एन ए सी एल का घोल मिलाया जाता है तो इसमें जो होता है ना एफ ई ओ एच का होल थ्री अवक्षेपित हो जाता है, ऑप्शन डी। डी ऑर्बिटल का आकार क्या होता है? देखो डी ऑर्बिटल, ऑर्बिटल डी उपकक्षा जो होता है एस पी डी एफ, आप नाम सुने होंगे ना, एस पी डी एफ, ये सभी क्या है आपका, आ, क्या ये ये उपकक्षा है, के एल एम एन, ये क्या है आपका कक्षा, कक्षा है। और एस पी डी एफ क्या है कक्षा। एस उपकक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, पी में कितना होता है छः होता है, डी में कितना इलेक्ट्रॉन दस होता है, एफ में कितना होता है चौदह होता है। ये सभी बेसिक बातें आपको पता होना है। और इसमें इसका साइज पूछ रहा है, देखो डी ऑर्बिटल जो डी उपकक्षा होता है, डी ऑर्बिटल, ऑर्बिटल अंग्रेजी है, उपकक्षा को अंग्रेजी में कहते हैं ऑर्बिटल, ऑर्बिटल वही समझ रहे हो ना। तो चलो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका डबल डम्बेल, यानी कि डम्बेल डबल डम्बेल होगा, क्या होगा डबल डम्बेल हो जाएगा, डबल डम्बेल। और पी ऑर्बिटल का आपका डम्बेल होता है, पी ऑर्बिटल का क्या होता है डम्बेल होता है। और एस का आप गोलियां याद रखिए, एस का क्या होता है गोलियां, पी का डम्बेल और डी का डबल डम्बेल, ठीक है। और एफ का क्या होता है उसमें पांच गो डमरू जैसन हो जाता है, ठीक है ना, उसे आप ऐप का छोड़िए, याद रखिएगा, ठीक है। इसी सबको संक्रमण तत्व जो देखिए पीरियोडिक टेबल पढ़े हुए हैं, जितने भी डी ब्लॉक के तत्व होते हैं वो संक्रमण तत्व होते हैं। हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु, यानी स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु कौन है, ऑप्शन से बताइए, तो आपका सोना हो जाएगा। सोना को क्या कहते हैं, संकेत क्या होता है ए यू होता है। सोना का संकेत क्या होता है ए यू. ये स्वतंत्र अवस्था में क्यों पाया जाता है, आप जानते हैं, आ, ये इसके धातुओं का क्रियाशीलता, आप धातुओं की क्रियाशीलता का ट्रिक जानते होंगे, यानी धातुओं की क्रियाशीलता यानी ये सोना है ना सबसे कम क्रियाशील है। जिसे आप समझते होंगे आ, क्या ये, ये आप इसका नाम सुनेंगे पोटेशियम, पोटेशियम के, ये पोटेशियम सोडियम ये सब अधिक रिएक्टिव है, जल्दी से अभिक्रिया रिएक्शन कर लेता है। ये सब इसका क्या है, ये रिएक्टिव तत्व है, यानी तुरंत अभिक्रिया कर लेता है। लेकिन सबसे कम रिएक्टिव, सबसे कम क्या है आपका, ये सोना होता है, ये मुक्त अवस्था में रहता है। देखो सोना रहता है, आप समझो इस तरह से, आप देखो जैसे सोना पहनते हो, जैसे लड़का सब तो नहीं पहनता, लड़की पहनते हैं, ठीक है ना। तो जैसे देखो अगर सोना अगर स्वतंत्र अवस्था में अगर पा रहा है तो इसका मतलब क्रियाशीलता क्रम बहुत कम है। अगर नहीं रहता तो सोना तो इसमें जंग धर लेता, सोना बन जाता, सोना से बन जाता तवा, तो सब सोना पहनना छोड़ देता, समझ रहे हो ना। चलो आप पढ़े होगे। चलो क्या है ये, इसका आईयूपीएक नॉमेनक्लेचर, इसका आईयूपीएक नाम क्या है, इसे हमें ये तो उपसंयोजन यौगिक का है ये चैप्टर, इसे मैं आपको ऑर्गेनिक Chemistry का क्लास में आपको कल टीचर्स डे है, आ, उसके बाद से मैं आपको ऑर्गेनिक Chemistry पूरा अच्छे से पढ़ाऊंगा, पूरा बेसिक से, ठीक है ना। ऑर्गेनिक Chemistry आप पूरा पूरा समझिए, पूरा Chemistry का सिलेबस, उसमें से थर्टी परसेंट, थर्टी से चालीस percent, forty percent question organic chemistry से आता है ना, तो तीस परसेंट तो पक्का है। तो ऑर्गेनिक Chemistry आपको अच्छे से पढ़ाएंगे, ठीक है। तो आप वेट कीजिए, शिक्षा, ऐसे शिक्षक, शिक्षक दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। आप जानते हैं पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के जन्मदिन के शुभ अवसर पर। आप जानते हैं ये हमारे स्वतंत्र भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और दूसरा राष्ट्र, राष्ट्रपति भी थे, और ये शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छे काम किए थे, इसीलिए, ठीक है ना। तो ज़रूर आप लोग सेलिब्रेट कीजिएगा, आप जहाँ भी पढ़ते होंगे वहाँ अच्छे से सेलिब्रेट कीजिए, ठीक है। चलिए, तो हम तो आप सभी के साथ ऑनलाइन हैं। चलिए क्या है, चलिए बताइए इसका आईयूपीएक नाम क्या होगा। देखो इसका आईयूपीएक नाम आसान होता है, हम इसको सिखा, सिखा देंगे, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा, इसका आईयूपीएक नाम हो जाएगा ये। देखो सबसे पहले तो इसका ऑक्सीकरण संख्या निकाला जाता है, जैसे H का हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, एक, एक गुने दो, इस तरह से। आ, जो इसमें केंद्रीय परमाणु है पीटी, इसको हम मानते हैं X, जो केंद्रीय परमाणु। अभी इसको आपको अगर जो नहीं पढ़ेंगे समझ में नहीं आता होगा। और Cl की जो उपसंयोजन संख्या होती है ना, वो होती है माइनस वन, तो प्लस माइनस माइनस हम लिख देते हैं, माइनस वन गुने छः यानी माइनस छः ही हो जाएगा बराबर। अगर आयन कुछ नहीं तो जीरो रहता है, ठीक है। तो दो गलती हो रहा का हो भाई, ठीक बा ना, एच टू नहीं, एच टू, एच टू ऐसे रखा है, इसका नहीं लिखना है, ठीक है। एच टू, एच टू आइए एक्स कैसे हो रहा है? चलिए इसको हम बाद में सॉल्व कर देंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को छोड़िए। छियालीस नंबर देखिए, निम्न में से किसकी आकृति चतुष्फलकीय होती है? शायद वो क्वेश्चन में थोड़ा मिसप्रिंट भी है, ऑप्शन भी गलत दिया गया है, ठीक है, तो कोई दिक्कत बात नहीं है। अगला देखिए, तो इसमें आकृति चतुष्फल क्या होती है? N I C L four two minus का ये किसी यौगिक के केंद्रीय धातु का संकरण, संकर, प्रसंकरण डी एस पी टू है। उसी अध्याय में ऑक्सीकरण, उसके बाद प्रसंकरण, आप संकरण, संक्रमण, संकरण है ना, वही वही उसमें है। उसके बाद ये सब वो चैप्टर पढ़ाएंगे, उसमें आपको बता देंगे। अब ये आपका टीचर्स डे के बाद आपको प्रत्येक दिन अच्छे से हम वीडियो आपको लिए ये सब सिखाएंगे, ठीक है। एन आई सी एन का होल फोर टू माइनस, ठीक है। उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक जो होता है वो क्या होता है बता सकते हो आप? ग्रेफाइट होता है। क्या होता है? ग्रेफाइट। देखो इसका प्रसंकरण पूछ लिया जाता है एस पी टू होता है, और हीरा का भी पूछ लिया जाता है एस पी थ्री होता है, आप याद रखिएगा। एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या होता है तो ये पता होना चाहिए, आप टेंथ में पढ़े होंगे। एल्केन, एल्कीन, एल्काइन। एल्कीन पूछा है C N H two N होता है, और ये प्लस टू वाला एल्केन का होता है, ये एल्काइन का होता है, ठीक है। अब देखो सी एच फोर में सिग्मा बॉन्ड, बॉन्ड की संख्या क्या है? देखो कार्बन, कार्बन के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन थे? चार, तो चार हाइड्रोजन आपको लगा देना है, हाइड्रोजन हो गया। अब देखो एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, जहाँ पर सिंगल बॉन्ड रहता है ना, सिंगल बॉन्ड के लिए आ, सिंगल बॉन्ड के लिए एक सिग्मा होता है, डबल बॉन्ड के लिए एक सिग्मा होता है और एक पाई होता है, ट्रिपल बॉन्ड के लिए एक सिग्मा और दो पाई होता है। तो देखो ये सिंगल बॉन्ड है तो यहाँ पर भी एक सिग्मा होगा, यहाँ पर भी एक सिग्मा होगा, यहाँ पर भी, यहाँ पे, यानी चार सिग्मा होगा। Option number A. Carbon carbon एकल बंध की लंबाई कितनी होती है? कार्बन कार्बन एकल बंध की लंबाई जो होती है प्यारे कितनी होती है बता सकते हो आप? सही जवाब हो जाएगा एक दशमलव पाँच चार एंगस्ट्रॉन। अब देखो एल्कोहल में क्रियाशील मूलक क्या होता है? एल्कोहल को आप कैसे पहचानते हो? इसका क्रियाशील मूलक होता है ओ एच, बंध ओ एच आप जानते हो, और सी डबल ओ एच आप ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है, क्या है ये? कार्बोक्सिलिक एसिड। और एच सी एच ओ को कहते हैं एल्डिहाइड, क्या कहते हैं? एल्डिहाइड। और सी ओ को कहते हैं कीटोन, पढ़ाएंगे ऑर्गेनिक में। अब देखो यौगिक का नाम, ये जो बेंजीन, देखो इस तरह से है ये बेंजीन, ये क्या है बेंजीन, एक के छोड़ एक यहाँ पर बॉन्ड दिए तो इसको छोड़ के यहाँ पर देंगे, फिर इसको छोड़ के यहाँ पर, ये हुआ बेंजीन। अगर इसके साथ अगर ओ एच लग जाता है ना तो इसे फिनॉल बोल देते हैं, अगर ओ एच लग गया तो फिनॉल बोल देंगे, ठीक है ना। मीथेनॉल का सूत्र क्या होता है? देखो मीथेनॉल, देखो अंतिम में तो ओ एच कन्फर्म में होगा। देखो एल्कोहल को कैसे एल्कोहल में ओ एच पहचानते हैं, इसे मीथेनॉल यानी ओ एच आएगा तो देखो ओ एच इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें direct C H three O H हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन नंबर ए। अब देखो C H three O C two H five का आईयूपीएक नाम क्या है?
I P P S C आप अभी आप लोग नहीं सीखे होंगे, ठीक है। ऑर्गेनिक में हम आपको सिखा दें, मिथॉक्सी, ये इसका नाम है मिथॉक्सी मीथेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मिथॉक्सी, मिथॉक्सी मीथेन है, मिथॉक्सी इथेन होगा। इसका क्या है? C two H five methoxy ethane हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। कीटोन का क्रियाशील मूलक सी ओ होता है, ये सी डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा। ये एल्डिहाइड, ये अल्कोहल, ये कार्बोक्सिलिक एसिड। अब देखो गाइज, एल्डिहाइड जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है वो भाग, भाग लेते हैं, जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है उस अभिक्रिया में बताओ तो वो अभिक्रिया प्यारे याद रखना है, वो कैनिजारो अभिक्रिया होता है। ये जो है इसमें कितने कैनोनिकल संरचना ये दर्शाता है, तो ये इसमें तीन होता है। कैल्शियम फॉर्मेट का शुष्क आसमान ये हो जाएगा, ये एच सी एच ओ में, ये, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। ये शुष्क स्रवण देता है एच सी एच ओ में। अब देखो ये अभिक्रिया है ना, अब ये आप पढ़ेंगे ऑर्गेनिक में सिखाएंगे। इस एक्स के जगह पर क्या भरा जाएगा ताकि ये जो आया बन के बेंजीन के साथ N H two M E, यही आपका एस एन या एच सी एल की उपस्थिति में अभिक्रिया हुआ। मिथाइल एमीन कैसे बनाया जाता है, जो भी मिथाइल एमीन उसके हम, उसे हम बनाते हैं हॉफमैन्स ब्रोमाइड अभिक्रिया के द्वारा बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है एनिलीन एवं एसिटल्डिहाइड अभिक्रिया करके स्किप्स, स्किप, स्किप्स बेस का निर्माण करते हैं। सी थ्री एच नाइन से एन वाले बहुलक की संख्या चार होती है। बायोडिग्रेडेबल इनमें से बहुलक है सेल्यूलोज। कार के टायर में प्रयुक्त होता है ब्यूना रबर, आप लोग याद रखना है, ठीक है। कौन सा विटामिन कमी से रतौंधी होता है? विटामिन ओ। इसका रासायनिक नाम क्या है बताना है कमेंट में। ग्लूकोज के कायरल कार्बन की संख्या चार होती है। डिटोल का उपयोग प्रतिरोधक के रूप में करते हैं। अब देखो कपड़ा धोने वाला सोडा का सूत्र क्या होता है, आपको तो याद होना चाहिए। N A two C O three into ten H two, ये कपड़ा धोने वाला सोडा का सूत्र है। N, N A two C O three into ten H two, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना, ये सोडियम कार्बोनेट हो गया, हो गया। चलिए अब चलिए और लास्ट क्वेश्चन है बुझा हुआ चूना का सूत्र। देखो बुझा हुआ चूना का सूत्र होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। क्या होता है? सी ओ एच का whole twice, whole, whole twice, बिना बुझ, या बुझा हुआ चूना, और बिना बुझा का होता है सी ए ओ। समझ रहे हो ना आप, आ, कैसे बनता है, आप सभी तो पढ़े होंगे ना। देखो जैसे सी ए ओ, सी ए ओ जब क्या बिना बुझा हुआ चूना है, बिना बुझा हुआ चूना है, इस जब इसमें जल के साथ अभिक्रिया कराते हैं, बिना बुझा हुआ चूना को उसमें जल डालते हैं तो क्या बनता है आपका सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बनता है ना, आप पढ़े हो ना। ये बिना बुझा हुआ चूना है जिसे कली चूना, इसे क्या कहते हैं, कली चूना भी बोलते हैं, कली चूना कैल्शियम ऑक्साइड है ना, इसे कली चूना भी कहते हैं। और कैल्शियम ऑक्साइड में आप जल से जल डालोगे, पानी डालोगे तो क्या बनेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, यानी बिना बुझा हुआ चूना। आप आ, समझ रहे हो ना, ये कैल्शियम ऑक्साइड का प्रयोग दीवारों पर रंग में नहीं, रंगने के लिए, सफ़ेदी करने के लिए करते हैं, ठीक है। तो यही सब आप सत्तर प्रश्न अच्छे से याद रखिएगा। और बाकी बात अब हम लोग कल के वीडियो में मिलते हैं। कल तो टीचर्स डे है, इसके लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।
अब हम लोग कल उसके बाद ऐसे वीडियो हो सकता है आपको मिलेगा टीचर्स डे का भी, यहाँ पे कोचिंग में अगर बच्चे लोग सब तैयारी किए हुए हैं, ठीक है ना, तो होगा आपको रिकॉर्ड करके डाल देंगे। ऐसे मैं अभी डालता हूँ नहीं रिकॉर्डेड वीडियो, फिर भी प्रयास करेंगे अगर हो सके तो डाल देंगे, ठीक है। अभी आप लोगों को शेयर नहीं करते हैं उतना चीज़। जैसे मैं आपको जब समझिए एक मैं वीडियो डाला था अपने बारे में, अपने बारे में नहीं समझो, सेलिब्रेट किए थे तब बीस हज़ार फैमिली हुआ था, बीस हज़ार सब्सक्राइबर हुआ था, तो उसमें बीस हज़ार पूरा था, तो हम सेलिब्रेट किए थे जनवरी 2023 में, जनवरी 2023 में। लेकिन मैं आपको वीडियो शेयर नहीं कर सका, नहीं अपलोड नहीं, सो डर के मारे है, <laughs> समझ रहे हो ना, उस समय उतना मतलब नहीं था। तो अभी समझो अभी कितना है आप लोग का प्यार है, बत्तीस के प्लस है, बत्तीस हज़ार से प्लस है। और जल्दी ही उम्मीद करते हैं आप लोग पर फिफ्टी के पूरा आइएगा, फिफ्टी के पे सेलिब्रेट सेलिब्रेशन होगा जिसमें आपको भी लाइव में दिखेंगे, ठीक है। तो आप लोग जल्दी से अपना प्यार और सपोर्ट बनाइए, आप लोग इस बीस के वाला पर सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। 2023 में ही वीडियो बनाए थे, फिर भी आप लोग को शेयर शेयर कर दिए थे। जो मेरा स्टूडेंट 2023 वाला होगा वो सभी तो देखे होंगे या फिर नहीं भी देखे होंगे। चलिए कोई दिक्कत नहीं, आप लोग प्यार दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।